हेलो माय लवली स्टूडेंट्स तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Paramedical के number one channel Study with Ritesh में। तो दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग साइंस के vvi प्रश्न करेंगे जो आपके paramedical exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए।
तो डियर स्टूडेंट, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो Paramedical 2022 की तैयारी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, ऑल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, हर एक वो टॉपिक पढ़ना चाहते हैं जो उनके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, आप लोग के लिए एक न्यू बैच स्टार्ट किया जा रहा है 20 जनवरी से। जी हाँ दोस्तों, इस बैच में आपको ऑल सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, हर एक सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर्स होंगे और जो भी पढ़ाया जाएगा उसका नोट्स, पीडीएफ और साथ ही साथ रिकॉर्डिंग क्लास भी मिलेगा। काफ़ी बच्चे पूछते हैं कि सर क्या मुझे रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा, तो जी ऑफ कोर्स मिलेगा, ठीक है। तो जल्दी से इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। इस बैच में जो फ़ी लगेगा स्टूडेंट वो छः सौ निन्यानवे रुपीज़ लगेगा और वैलिडिटी जो रहेगा वो एग्जामिनेशन तक रहेगा, ठीक है। ऑनलाइन क्लास चलेगा, लाइव चलेगा और ये लाइव क्लास कहाँ चलेगा, जूम एप्लीकेशन पर चलेगा और रिकॉर्डिंग वीडियो भी आपको प्रत्येक क्लास का दिया जाएगा। तो दोस्तों जल्दी से इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। अधिक जानकारी के लिए आप लोग दिए गए नंबर double eight zero nine eight zero double two double eight पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित तरंगों के प्रकार में से कौन सी दूसरों से भिन्न है? तो बच्चों यहाँ पे ये पूछा गया है, देखिए आपको कई प्रकार की तरंगें दी गई हैं, तो आपको बताना है इन चारों में से कौन सा एक अन्य से भिन्न है, है ना। तो पहली तरंग है प्रकाश तरंग, दूसरी तरंग है एक्स किरणें तरंग, तीसरी है रेडियो तरंग और चौथी है ध्वनि तरंगे। जल्दी से बताइएगा बच्चों, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके Paramedical में पूछा जा चुका है। हाँ जी, जल्दी से बताएंगे। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आप लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ध्वनि तरंगे जो हैं ये अन्य तीनों से अलग है। क्यों? क्योंकि ध्यान देना है, देखिए यहाँ पे प्रकाश तरंगे, एक्स किरणें तरंगे, है ना, और रेडियो तरंगे, और फिर एक और होती है बच्चों विद्युत चुंबकीय तरंगे, है ना, विद्युत चुंबकीय तरंगे। मैं क्या बताया, देखिए ध्यान से समझना है, ध्यान से समझना है बच्चों। यहाँ पे प्रकाश तरंगे, एक्स किरणें तरंगे, रेडियो तरंगे एवं विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये जो है ना, ये निर्वात में सभी गमन कर सकती है। ये सभी तरंगे जो है निर्वात में गमन कर सकती है।
निर्वात में ट्रैवल कर सकती है, है ना, कर सकती है। लेकिन यहाँ पे अब बात की जाए ध्वनि तरंग की, तो ध्वनि तरंगे जो है ना, इसको गमन करने के लिए यानी इसको ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की आवश्यकता होती है, यानी माध्यम की आवश्यकता होती है, है ना। तो ध्वनि तरंगे जो है ना, इसको गमन करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, है ना, इसको ट्रैवल करने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। और जबकि बात करें प्रकाश तरंगे, एक्स किरणें तरंगे, रेडियो तरंगे एवं विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये निर्वात में गमन कर सकती है, लेकिन ध्वनि तरंगे जो है ना बच्चों, इसको ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की आवश्यकता होती है, यानी किसी माध्यम की ज़रूरत होती है, ठीक है। अब स्टूडेंट यदि हम लोग बात करें ध्वनि तरंग के बारे में, तो ध्वनि तरंगें जो है ना मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती है। एक होती है श्रव्य ध्वनि तरंग, यानी जिसको ऑडिबल साउंड वेव कहा जाता है इंग्लिश में। एक होता है अवश्रव्य ध्वनि तरंग, अवश्रव्य ध्वनि तरंग जिसको इंफ्रासोनिक साउंड वेव कहा जाता है। और एक होता है पराश्रव्य ध्वनि तरंग जिसको अल्ट्रासोनिक साउंड वेव कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए बच्चों, इनका रेंज भी जान लेते हैं, आपके एग्जामिनेशन में पूछा था। एक क्वेश्चन ये पूछा था कि हम मनुष्य किस प्रकार की ध्वनि तरंग को सुन सकते हैं। चलिए तीन ऑप्शन रहेगा, श्रव्य ध्वनि तरंग, अवश्रव्य ध्वनि तरंग, पराश्रव्य ध्वनि तरंग। तो बच्चों हम मनुष्य जो है ये श्रव्य ध्वनि तरंग को सुन सकते हैं। और इसका रेंज क्या होता है, तो इसका रेंज होता है 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति, है ना। तो 20 से लेकर, है ना, 20,000, 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति को मनुष्य का कान सुन सकता है, यानी इस ध्वनि तरंग को सुन सकता है। बात करेंगे अवश्रव्य ध्वनि तरंग का आवृत्ति क्या होता है, यानी इंफ्रासोनिक साउंड वेव का रेंज क्या होता है, तो इसका होता है 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति, 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति, है ना, यानी 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली आवाज़ जो है वो अवश्रव्य ध्वनि तरंग कहलाती है। और अब बात करेंगे पराश्रव्य ध्वनि तरंग के बारे में, तो 20,000 हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति, हाँ 20,000 हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति वाली आवाज़ जो है वो पराश्रव्य ध्वनि तरंग कहलाती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, आपके एग्जामिनेशन में एक बार पूछा जा चुका है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
चलिए स्टूडेंट, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ध्वनि की आवृत्तियों सुनाई नहीं पड़ सकती है। कौन सी ध्वनि की आवृत्ति सुनाई नहीं पड़ सकती है? 40 हर्ट्ज, 400 हर्ट्ज, 4000 हर्ट्ज या 40,000 हर्ट्ज। देखिए क्वेश्चन का कहने का अर्थ यही है कि मानव जो है किन ध्वनि की आवृत्तियों को आवाज़ को नहीं सुन सकता है इन चारों में से, है ना। इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें ध्वनि की आवृत्ति सुनाई नहीं पड़ सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी चालीस हज़ार, देन आपका आंसर सही है। तो बच्चों अभी मैंने बताया था कि मानव कान किस प्रकार की ध्वनि तरंग को सुनता है, श्रव्य ध्वनि तरंग को सुनता है, यानी ऑडिबल साउंड वेव को सुनता है। और इसका रेंज क्या होता है बच्चों, तो इसका रेंज भी मैंने बताया था अभी बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज, यानी बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति होती है, है ना। तो यहाँ पे चालीस हज़ार तो है नहीं, बीस से बीस हज़ार ही है ना, इसी के बीच में ही सुन सकता है ना मानव कान, है ना। तो ये कौन सा होता है, श्रव्य ध्वनि तरंग होता है जिसे मानव कान सुन सकता है। और इसका रेंज क्या होता है, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज होती है। तो यहाँ पे चालीस हज़ार नहीं होगा क्योंकि चालीस हज़ार तो बीस हज़ार से ज़्यादा हो जाएगा ना, समझ में आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी राशि की बीमा शेष राशियों से भिन्न है। यहाँ पर चार राशियाँ दी गई हैं, चार क्वांटिटीज दी गई हैं। अब इसमें से तीन की राशियाँ ना एक समान होगी और जो चौथा होगा वो डिफरेंट होगा। तो यहाँ पे डिफरेंट कौन सा है, यानी शेष राशियों से भिन्न है, कौन सा होगा भिन्न बताइए। तो तो देखिए बच्चों यहाँ पे दाब यानी प्रेशर की बात करेंगे, ठीक है। तो प्रेशर का यहाँ पे जो डायमेंशन होगा वो क्या होगा, तो देखिए बच्चों प्रेशर का डायमेंशन होता है एम एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू, ठीक है। और दोनों तरफ ब्रैकेट दे देना, ये डायमेंशन रिप्रेजेंट करता है। ठीक इसी प्रकार प्रतिबल जिसको स्ट्रेस कहते हैं, इसका भी डायमेंशन क्या होता है बच्चों, तो इसका भी डायमेंशन यही होता है, यानी जो दाब का होता है, यानी एम एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू, ठीक है। और अब यहाँ से, अब यहाँ से जो यंग प्रत्यस्थता गुणांक है, है ना, यहाँ से यंग प्रत्यस्थता गुणांक है, इसका भी डायमेंशन क्या हो जाएगा, तो इसका भी डायमेंशन वही होगा, यानी जो दाब का और प्रतिबल का है वही होगा, यानी एम एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू, ठीक है। अब यहाँ पे कोणीय संवेग यानी एंगुलर मोमेंटम जो है इसका डायमेंशन क्या होगा, तो देखिए बच्चों ये तो तीनों सेम हो गए, है ना, तो अब बचा यही आंसर हो सकता है ना, हाँ तो यही आंसर हो जाएगा। और इसका डायमेंशन भी जान लीजिए, कोणीय संवेग का डायमेंशन होता है एम एल का पावर टू, टी का पावर माइनस वन, ये होता है एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन, ठीक है। तो ये तीनों से क्या है, अलग है, तो आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, दो प्रक्षेप एक ही बिंदु से एक ही चाल से प्रक्षेपण कोण क्रमशः 60 डिग्री और 30 डिग्री से दागे जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? यानी उनकी महत्तम ऊंचाई एक समान होगी, या उनकी रेंज एक समान होगी, या उनका उतरते समय वेग एक समान होगा, या उनके उड़ान का समय एक समान होगा। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके मोशन टॉपिक से है और जो टाइप है वो कौन सा है, प्रोजेक्टाइल मोशन। जी हाँ दोस्तों, प्रोजेक्टाइल मोशन से ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया है।
तो अब देखिए यहाँ पे ये सपोज कीजिए कि यहाँ पे दो गोली है, ठीक है, देखिए दो गोली है और इनको दागे जाते हैं, दो गोली है दागा जाता है। तो मान लेते हैं ये पहली गोली है स्टूडेंट, ठीक है, और फिर इसके बाद ये हो गई आपकी दूसरी गोली, ठीक है, दूसरी गोली हो गई। अब देखिए इसमें से जो पहली गोली है उसको 60 डिग्री के एंगल से दागा जाता है, यानी यहाँ पे थीटा वन जो है मैं 60 डिग्री बोल सकता हूँ, और जो दूसरी गोली है इसको 30 डिग्री एंगल बना के दागा जाता है, यानी थीटा बराबर यहाँ पे 30 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसका जो राइट होगा ऑप्शन बी होगा, यानी उनकी रेंज एक समान होगी, ठीक है। तो कैसे होगी उनकी रेंज, तो देखिए बच्चों यहाँ से आपको थीटा दिया हुआ है, पहली गोली का थीटा वन साठ डिग्री हो जाएगा, दूसरी गोली का थीटा टू तीस डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ से रेंज का एक फॉर्मूला होता है, यानी रेंज का मतलब हिंदी में परास बोलते हैं। तो जब भी रेंज निकालते हैं ना तो इसका एक सूत्र होता है। तो देखिए यहाँ पे सूत्र क्या हो जाएगा, पहली गोली के लिए आर वन बराबर U square sine two theta upon में जी, ये हो जाएगा पहली गोली के लिए। और दूसरी गोली के लिए रेंज क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ से are to बराबर U square sine two theta, sine two theta, यानी यहाँ पे थीटा वन कर दीजिए और यहाँ पे थीटा टू कर दीजिए, और अपॉन में ये क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। तो बस देखिए तो रेंज दोनों का एक समान आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आइए देखते हैं कि आर वन बराबर हो रहा है कि नहीं are to के। तो यहाँ से देखिए यू स्क्वायर को यू स्क्वायर ही रहने दीजिए, साइन हो जाएगा टू, थीटा वन की जगह क्या रखना है, साठ डिग्री रखना है, ठीक है, और अपॉन में स्मॉल जी। तो यहाँ से यू स्क्वायर साइन, अब देखिए साठ डिग्री और गुने दो तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ, ठीक है बच्चों, यहाँ पे मैं डायरेक्ट जो है यू स्क्वायर और साइन 120 डिग्री हो जाएगा ना, तो साइन 120 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, तो रूट थ्री बाई टू होता है, तो रूट थ्री बाई टू और अपॉन में जी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा आर वन. अब देखिए तो are to कितना आ रहा है, तो यहाँ से यू स्क्वायर साइन टू और थीटा कितना है, तीस डिग्री है, ठीक है, और अपॉन में स्मॉल जी। तो यहाँ से यू स्क्वायर साइन, अब देखिए साइन तीस डिग्री और गुने में दो है, यहाँ पे थर्टी गुने दो है यानी साइन सिक्सटी हो जाएगा, और साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है, तो रूट थ्री बाई टू ही होता है। तो यहाँ से यू स्क्वायर और रूट थ्री बाई टू और अपॉन में जी। तो यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ से आर वन जो है ये are to के बराबर है। जी हाँ दोस्तों, देखिए U square root three by two है ना, यू स्क्वायर इंटू में root three by two upon में जी, और यहाँ पर भी यू स्क्वायर अपॉन में रूट थ्री बाई टू है ना, यानी ये दोनों बराबर हुए कि नहीं हुए, आप ही बताइए।
देखिए ये भी बराबर, ये भी उतना ही है, आर वन भी उतना है जितना are to है, तो यहाँ से उनका रेंज जो है एक समान हो जाएगा, ठीक है।
यानी यहाँ से आर वन कितना बच्चों आया था, यू स्क्वायर इंटू में रूट थ्री बाई टू और इंटू में जी, और ये बराबर are to कितना आया था, तो are to भी इतना ही था, ठीक है बच्चों, इतना ही था। तो यहाँ से देखिए ये आर वन जो है बराबर हो जाता है are to के, तो यहाँ से देखिए उनकी रेंज जो है एक समान होगी, तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार आप लोग इनका पहले देखिए ये क्वेश्चन ना ऑप्शन मेथड से करना होगा सॉल्व, यानी पहले आपको इनकी महत्तम ऊंचाई देखनी होगी कि वो एक समान आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे तो महत्तम ऊंचाई एक समान नहीं आएगा क्योंकि रेंज एक समान आ चुका है, ठीक है, तो आपको ये ऑप्शन मेथड से चलना होगा, ठीक है। चलिए स्टूडेंट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, एक गेंद ऊपर की ओर फेंकी जाती है और फेंकने वाले व्यक्ति द्वारा दो सेकंड पश्चात पकड़ी जाती है, तो गेंद द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई क्या होगी, है ना। तो अब देखिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन मोशन टॉपिक से है और टाइप है मोशन अंडर ग्रेविटी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पृथ्वी है, ठीक है, और इस पृथ्वी पर एक गेंद है, ठीक है। अब देखिए इस गेंद को ना, एक गेंद को ऊपर की ओर फेंकी जाती है, तो आइए इसको ऊपर की तरफ फेंक देते हैं भाई, ठीक है। यानी इस गेंद को हमने ज़मीन से ऊपर की तरफ फेंका, यानी नीचे से ऊपर की तरफ फेंका, ठीक है। तो आप बताइए जब किसी वस्तु को हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ फेंकेंगे तो ये मैक्सिमम हाइट तक जाएगा, एक महत्तम ऊंचाई तक जाएगा, उसके बाद तो ये वापस तो नीचे ही आ जाएगा ना। तो बच्चों एक चीज़ मुझे ये बताइए कि जिस मैक्सिमम हाइट तक गया, जिस महत्तम ऊंचाई तक गया, वहाँ इसकी फाइनल वेलोसिटी यानी v क्या हो गया होगा, जीरो हो गया होगा। समझ पा रहे हो ना। मान लीजिए आप ही है, ठीक है, आप पृथ्वी पर हैं और आपने ज़मीन से कोई गेंद को ऊपर की तरफ फेंका तो वो एक मैक्सिमम ऊंचाई तक जाएगा, एक मैक्सिमम हाइट कवर करेगा, उसके बाद तो वापस तो ज़मीन पे ही आएगा ना। तो जिस मैक्सिमम हाइट तक गया, जिस महत्तम ऊंचाई तक गया, वहाँ इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई होगी, जीरो हो गई होगी, तो वी जीरो हो जाएगा। अब ये मोशन अंडर ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ पे स्मॉल जी का वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेते हैं ना आप लोग। लेकिन यहाँ पे मैंने कंडीशन बताया था आपको, ये जब टॉपिक पढ़ाया था कि जब भी किसी वस्तु को नीचे से ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो उस केस में माइनस का साइन लेते हैं, है ना। जब भी किसी वस्तु को नीचे से ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो माइनस लेंगे, यानी यहाँ पे स्मॉल जी क्या हो जाएगा, minus nine point eight metre per second square हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद बोल रहा है कि भाई फेंकने वाले जो व्यक्ति हैं उनके द्वारा दो सेकंड के बाद इस बॉल को पकड़ लिया जाता है।
तो टाइम कितना हो गया, दो सेकंड, यानी दो सेकंड के बाद इस बॉल को पकड़ लिया जाता है। अब उसके बाद बोल रहा है कि गेंद द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई, यानी एच निकालना है, एच निकालना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि एच जो है ना ये बराबर हो जाता है एस के, ठीक है। तो एक गति का थर्ड समीकरण, देखिए गति का समीकरण होता है, देखिए तीन समीकरण होते हैं गति के, लेकिन यहाँ पे सेकंड इक्वेशन लगेगा। सेकंड इक्वेशन क्या कहता है, तो सेकंड इक्वेशन कहता है बच्चों एच बराबर यू टी प्लस में हाफ जी टी स्क्वायर। इस इक्वेशन के माध्यम से बच्चों आप लोग एच निकाल सकते हो। लेकिन यहाँ पे देखिए आपको यू भी मालूम होना चाहिए, तो यू मालूम है क्या, वी मालूम है, जी मालूम है, टी मालूम है, यू मालूम नहीं है। तो आइए यू पहले निकालते हैं। तो यू कैसे निकलेगा, तो फर्स्ट इक्वेशन की मदद से निकल जाएगा। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या बोलता है, v बराबर u plus जी टी, निकाल लीजिए। V पता है कितना है, जीरो है, बराबर u निकालना है, प्लस में g, g का वैल्यू माइनस नाइन पॉइंट एट ले लीजिए, गुने में t कितना है, दो है। तो यहाँ से u माइनस देखिए कितना आ जाएगा, नौ पॉइंट एट में टू से गुना कीजिए तो ये कितना आ जाएगा, उन्नीस दशमलव छः बराबर जीरो। तो यहाँ से u बराबर पता चल गया ना बच्चों कितना आया, उन्नीस दशमलव छः मीटर पर सेकेंड u आ गया। तो बस अब u का वैल्यू रख दीजिए, u का वैल्यू रखिए उन्नीस दशमलव छः गुना में t कितना है, दो सेकंड है, प्लस में हाफ g कितना है, माइनस नाइन पॉइंट एट है, और गुने में t का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर कीजिएगा यानी चार हो जाएगा। तो काटिए इसको, दो दूनी चार हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ से h निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे उन्नीस दशमलव छः में दो से गुना कीजिए तो बच्चों तो कितना आ जाएगा, उन्नीस दशमलव छः में दो से गुना कीजिएगा तो ये उनतालीस दशमलव दो आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से देखिए प्लस और ये माइनस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, और नौ दशमलव आठ में दो से गुना कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, उन्नीस दशमलव छः आ जाएगा। तो अब यहाँ से देखिए उनतालीस दशमलव दो में से उन्नीस दशमलव छः को घटाइएगा तो यह आ जाएगा उन्नीस दशमलव छः, है ना। उन्नीस दशमलव छः जो है आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, उन्नीस दशमलव छः मीटर जो है आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी, तो बच्चों ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है आपके इस प्यारे से क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा, मोशन टॉपिक से क्वेश्चन था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील में एफई के अतिरिक्त होता है, यानी स्टेनलेस स्टील में एफई यानी आयरन के अलावा भी कौन-कौन सी धातुएं मौजूद होती हैं, यानी स्टेनलेस स्टील में जो है आयरन के अलावा और भी कौन-कौन सी धातुएं होती हैं, आपको यही बताना है। देखिए पहला ऑप्शन है कॉपर निकल, दूसरा ऑप्शन है कॉपर जिंक, तीसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम निकल, चौथा ऑप्शन है निकल क्रोमियम। जल्दी से जवाब दीजिएगा प्यारे बच्चों, बेहद आसान क्वेश्चन है और बहुत ही मज़ेदार वाला क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी निकल और क्रोमियम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको स्टेनलेस स्टील जो है किन धातुओं का मिश्रण होता है, ठीक है। तो देखिए इसमें एफ होता है यानी आयरन होता है, क्रोमियम होता है, निकल होता है और कार्बन भी होता है, ठीक है। अब देखिए आयरन जो है ना इसमें तिहत्तर परसेंट होता है, ठीक है। बात करेंगे क्रोमियम की तो ये अट्ठारह परसेंट होता है, निकल जो है ये आठ परसेंट होता है और कार्बन जो है ना ये एक परसेंट होता है। सबसे कम मात्रा में कार्बन होता है इसमें स्टेनलेस स्टील में, ठीक है। तो स्टेनलेस स्टील में सबसे अधिक क्या होता है, आयरन होता है यानी लोहा होता है तिहत्तर परसेंट, ठीक है। और सबसे कम क्या होता है, कार्बन होता है जो कि एक परसेंट होता है, ठीक है बच्चों। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, एच जी को सिनेबार से इस विधि से प्राप्त किया जाता है, किस विधि से? देखिए बच्चों इतना तो आप लोग जानते हो कि एच जी जो है यानी पारा, इसको सिनेबार से प्राप्त किया जाता है, है ना। तो ये किस विधि द्वारा प्राप्त किया जाता है यही बताना है आपको। ऑक्सीकरण विधि द्वारा या अपचयन विधि द्वारा या फेन पलवन विधि द्वारा या निस्थापन विधि द्वारा। जल्दी से बता दीजिए बच्चों, बिल्कुल फास्ट। तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ दोस्तों ऑक्सीकरण विधि द्वारा। क्या? ऑक्सीकरण विधि द्वारा। तो आपको याद रखना है बच्चों, याद क्या रखना है कि देखिए यहाँ पे सिनेबार को जो है ना, सिनेबार को वायु की धारा में गर्म करके ऑक्सीकरण तथा उसकी वाष्पों को संघनित करके जो है एचजी प्राप्त किया जाता है। देखिए बच्चों बात आई है एचजी की यानी पारे की, तो एक प्रश्न ये भी पूछ लेता है कि कौन सी धातु कमरे के तापमान पर तरल अवस्था में पाई जाती है। देखिए काफ़ी बार ये क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है आईटीआई Paramedical के एग्जाम में, है ना, कि बच्चों कौन सी धातु है जो कमरे के सामान्य तापमान पर तरल अवस्था में रहती है। कौन सी धातु है जो कमरे के सामान्य तापमान पर, कौन सी धातु है ना कमरे के सामान्य तापमान पर तरल अवस्था में पाई जाती है, बताइए कौन सी धातु है? तो ये धातु पारा ही है, यानी जिसको एच जी कहते हैं। इसका सिंबल क्या है? एच जी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, पोर्टलैंड सीमेंट में यह तत्व सर्वाधिक परसेंट में होता है। कौन सा तत्व सर्वाधिक परसेंटेज में होता है? देखिए पहला ऑप्शन है कैल्शियम ऑक्साइड, दूसरा ऑप्शन है सिलिकॉन डाइऑक्साइड, तीसरा ऑप्शन है एल्युमिनियम ऑक्साइड, चौथा ऑप्शन है फेरिक ऑक्साइड। जल्दी से बताइएगा पोर्टलैंड जो सीमेंट होती है उसमें देखिए ये सभी तत्व विद्यमान रहते हैं, यानी इनमें पोर्टलैंड सीमेंट में ये सभी तत्व होते हैं, लेकिन किस तत्व की परसेंटेज की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो देखिए बच्चों इसमें जो कैल्शियम ऑक्साइड पाया जाता है, है ना, वो पाया जाता है पचास से साठ परसेंटेज तक, ठीक है। और इसके बाद जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड है ये बीस से 25% तक रहता है पोर्टलैंड सीमेंट में। और फिर इसके बाद एल्युमिनियम ऑक्साइड की बात करें तो ये पाँच से दस ही परसेंट केवल रहता है। और इसके बाद जो है फेरिक ऑक्साइड की बात करें तो ये एक से दो परसेंट रहता है। तो अब आप ही बताइए किस तत्व की परसेंटेज की मात्रा सबसे अधिक हुई? तो जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कैल्शियम ऑक्साइड की। ठीक है, तो कैल्शियम ऑक्साइड की मात्रा जो है पोर्टलैंड सीमेंट में सबसे अधिक होती है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, कौन सा कार्बन का शुद्ध रूप है? बताइए कार्बन का शुद्ध रूप कौन सा है? कार्बन ब्लैक है, कोक है, कास्ट कोयला है या फुलरिन है? जल्दी से बताइएगा कौन सा कार्बन का शुद्ध रूप है, बिल्कुल फास्ट। तो जी हाँ दोस्तों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी फुलरिन, देन आपका आंसर सही है। तो यहाँ पे फुलरिन जो है ना ये कार्बन का शुद्धतम रूप हो जाएगा। वैसे तो कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा होता है? हीरा होता है। वैसे तो कार्बन का है ना शुद्धतम रूप, जी हाँ दोस्तों, वैसे तो कार्बन का शुद्धतम रूप जो है हीरा को माना जाता है, ठीक है, हीरा को माना जाता है, लेकिन यहाँ पे हीरा ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, इसीलिए फुलरिन हो जाएगा। ठीक है, देखिए एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा यहाँ से, देखिए कार्बन के जो अपरूप होते हैं ना वो दो तरह के होते हैं। कार्बन के जो अपरूप होते हैं ना वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है बच्चों अक्रिस्टलीय रूप होता है, एक होता है अक्रिस्टलीय अपरूप होता है, है ना, अक्रिस्टलीय अपरूप होता है एक, और एक होता है क्रिस्टलीय अपरूप होता है, ठीक है, क्रिस्टलीय अपरूप, ठीक है, क्रिस्टलीय, देखिए थोड़ा सा इसको अच्छे से लिख देता हूँ, एक होता है क्रिस्टलीय अपरूप, ठीक है। तो अब देखिए बच्चों यहाँ पे क्रिस्टलीय अपरूप में ना आपका हीरा आ जाता है, ग्रेफाइट आ जाता है और ये फुलरिन आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों आ जाएंगे आपके क्रिस्टलीय अपरूप में, और बाकी के अक्रिस्टलीय अपरूप में बाकी के जितने हैं जैसे कार्बन ब्लैक है, कोक है, कास्ट कोयला है, काजल है, है ना, इसके बाद लकड़ी का कोयला है, ये सभी जो है अक्रिस्टलीय अपरूप में आ जाएंगे, ठीक है। तो बच्चों आपको याद रखना है, वैसे तो कार्बन का शुद्धतम रूप जो है हीरा को माना जाता है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नहीं था, इसीलिए जो है हमको फ्लोरीन आंसर करना पड़ा, ठीक है। चलिए स्टूडेंट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट अगला प्रश्न है, भाप अंगार गैस है। भाप अंगार गैस जो है ये किन गैसों का मिश्रण होता है? देखिए पहला ऑप्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड का, या हाइड्रोजन का, या कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन का, या कार्बन मोनोऑक्साइड तथा जल का। जल्दी बता दीजिए भाप अंगार गैस जो है ये किन गैसों का मिश्रण होता है बच्चों, प्रश्न पूछा जाता है। तो याद रखना है बच्चों भाप अंगार गैस जो है इसको वाटर गैस भी कहते हैं हम लोग, कौन सी गैस? वाटर गैस भी कहते हैं। तो ये वाटर गैस जो है किन गैसों का मिश्रण होता है? तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन। जी हाँ दोस्तों, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस के मिश्रण को ही हम लोग क्या कहते हैं? वाटर गैस यानी भाप अंगार गैस कहते हैं। देखिए कभी-कभी प्रोड्यूसर गैस के बारे में भी पूछ लेता है कि प्रोड्यूसर गैस किन गैसों का मिश्रण होता है। देखिए कभी-कभी पूछ लेगा, प्रोड्यूसर गैस के बारे में पूछ लेगा, कोल गैस के बारे में पूछ लेगा। तो जल्दी से प्यारे बच्चों बता दीजिए प्रोड्यूसर गैस और कोल गैस, इन दोनों के बारे में। तो प्रोड्यूसर गैस जो है किन गैसों का मिश्रण होता है? तो C O plus N two यानी कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन। और फिर इसके बाद कोल गैस की बात करें तो यह होता है कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस में हाइड्रोजन प्लस में मीथेन, है ना। इन तीनों गैसों का मिश्रण जो है कोल गैस कहलाता है, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और मीथेन, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही। यदि आज की क्लास अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इस क्लास को लाइक जरूर दे दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.